हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपके अपनी YouTube channel Alok motion classes में। स्टूडेंट, आज हम आपके लिए जो आपका cg board का असाइनमेंट हो रहा है, यानी कि जो आपका assignment 2 है, जो कि आपके सितंबर मंथ का है, ठीक है। तो यहाँ पास आज हम आपके लिए आपके क्लास टेंथ का assignment 2 लाए हैं, जिसका सब्जेक्ट है यहाँ पास इंग्लिश है, ठीक है। तो यहाँ पास आपको आपके सब्जेक्ट इंग्लिश के सभी क्वेश्चन के आंसर इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको इस वीडियो का PDf चाहिए तो आप हमारा telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, या सर्च कर सकते हैं Alok Motion Classes। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पास देखिए, सबसे पहले क्या है, क्वेश्चन नंबर 1 है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 1 क्या दिया है, answer the following question, ठीक है। तो इसमें ए है, देखिए क्या है, what sounded absurd to Aunt Jane, ठीक है। तो ये है इसका क्वेश्चन पहला, और इस पहले क्वेश्चन का आंसर आप यहाँ पास देख सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर है आपका the instalment for all the things came to seven pounds eight shilling eight pence a week, but his income, income was only 6 pounds, so the installments purchase seem absurd to Aunt Jane, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका यहां से यहां तक आंसर, ठीक है। तो यहां पास आपको करना क्या है, अगर आपको अच्छे से दिख रहा तो वीडियो को रोकिए और बढ़िया से लिखिए, ठीक है। और telegram ग्रुप ज्वाइन करना मत भूलें, और वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। अब यहाँ पास देखिए, इसके बाद इसका अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 2 है। क्या है क्वेश्चन नंबर 2, यहाँ पास देखिए, how did Jack manage to pay 7 pounds and 8 pence out of 6 pounds, ठीक है। तो यहाँ पास इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर यहां से यहां तक है आपका, ठीक है। क्या है आंसर, देखिए जैक अर्न 6 पाउंड, ठीक है। फिर इसके बाद है ही paid 7 pounds and 8 pence toward the installments he manage to pay it in installments, ठीक है। तो यहां तक आपको आंसर इसका लिख लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए इसका अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 2 है। देखिए क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, filling in the blanks with the appropriate word from the brackets, ठीक है। तो यहां पास इसका पहला है, देखिए आ नंबर है, क्या है, Ben Kinshop was late for dash dash class, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका ये पीई, ठीक है। तो यहां पास आपको क्या लिखना है, PE, ठीक है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन है इसका, यहाँ पास क्वेश्चन नंबर बी है, क्या है, the excuse made for by Blenkinsop for not lining up for PE was dash dash. तो यहाँ पास इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पास नो किट, ठीक है, नो किट, ठीक है। तो यहाँ पास इसे आपको टिक कर लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पास क्या है, क्वेश्चन नंबर सी है, Blenkinsop missed dash dash test. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका मैथ्स, ठीक है। तो यहाँ पास आपको मैथ्स लिख लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद है अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है यहाँ पास, यानी डी है, I know it is very upsetting sir, underline word can be replaced in above sentence by, तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, डिसअपॉइंटिंग, ठीक है। तो यहाँ पास ये इसका आंसर हो जाएगा डिसअपॉइंटिंग। तो यहाँ पास आप देख सकते हैं आपके सभी प्रश्नों के जो क्वेश्चन है, यानी सभी आंसर यहाँ पास आपको दिख रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू के। तो यहाँ पास आपको वीडियो रोककर लिख लेना है, ठीक है। और फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन है यहाँ पास क्वेश्चन नंबर थ्री है, डू एज डायरेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पास इसका पहला क्वेश्चन है, देखते हैं यहाँ पास, she teach English very well, ठीक है। तो यहाँ पास आपको करना क्या है, change into present perfect tense, ठीक है। तो यहाँ पास आपको करना क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में से चेंज करना है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए आंसर होगा she has taught English very well, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया, she has taught English very well, ठीक है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, दूसरा क्वेश्चन है आई गो टू मुंबई, ठीक है। तो यहाँ पास इसको करना क्या है, change into present continuous tense, ठीक है। तो यहाँ पास इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए I am going to Mumbai, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आपको इसका आंसर लिख लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद क्या है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है, question number four, I get up early in the morning. तो यहाँ पास करना क्या है, make make the sentence emphatic using do does did, ठीक है। तो यहाँ पास आपको इसका यूज करके एम्पैथिक सेंटेंस बनाना है। तो यहाँ पास इसका आंसर देखिए, यहाँ पास क्या हो जाएगा, I do get up early in the morning, ठीक है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, अगला क्वेश्चन है question number five, it rained yesterday. तो यहाँ पास आपको एड क्वेश्चन टैग यानी आपको प्रश्नवाचक बनाना है इसे। तो यहाँ पास हमने इसे बनाया है did it rain yesterday, ठीक है। तो यहाँ पास इस तरह आपको भी बना लेना है। यहाँ पास आप देख सकते हो कि आपको कितने बेहतरीन आंसर मिल रहे हैं, वो भी टाइपिंग करके, ठीक है। और इसे बनाने में बहुत ही मेहनत लगता है, इसके लिए एक वीडियो को तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है। तो यहाँ पास देखिए अब क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन नंबर फोर है क्या, write a paragraph on.
patriotism, ठीक है, in pandemic situation on the basis of given hints, ठीक है। तो यहाँ पास आपको हिंट्स दिए गए हैं, इसके मदद से आपको पैराग्राफ बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पास देखिए इसका आंसर है, यहाँ पास ये है पेट्रोटिज्म में आपका इसका आंसर बनाए हैं हमने पैराग्राफ, यहाँ से यहाँ तक आपको लिखना है और थोड़ा सा आगे है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक है, तो इसे हम पढ़ नहीं रहे हैं, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा ये लंबा है तो वीडियो भी लंबा हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। तो आपको करना क्या है, वीडियो को रोकना है और यहाँ से यहाँ तक पहले आपको लिखना है, फिर इसके बाद थोड़ा सा वीडियो आगे बढ़ेगा, फिर इसके बाद यहाँ से यहाँ तक आपको लिख लेना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ से यहाँ तक पहले वीडियो को रोकिए और फिर लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पास वीडियो की क्वालिटी भी थोड़ी सी बढ़ा लीजिए करिए क्योंकि आपको अच्छा दिखे और सारे आंसर टाइप किए हुए हैं, ठीक है। सो रोकिए वीडियो को, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पास, यहाँ पास रोकिए, ठीक है। अब यहाँ पास देखिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, क्वेश्चन नंबर फाइव है, read the poem carefully and answer the question, ठीक है। सो यहाँ पास आपको इस पोएम को अच्छे से पढ़ना है, फिर आंसर देना है, ठीक है। बाकी आंसर देने के लिए तो हम हैं ही, ठीक है। तो यहाँ पास ये है आपका क्वेश्चन, तो क्वेश्चन है आ नंबर देखिए, how did the duck वो प्रेसिस द कंगारू, ठीक है। तो यहाँ पास इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पास यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर। इसे आपका क्या लिखा है, आंसर क्या है, duck, duck praised the, the kangaroo by saying that he is courageous, ठीक है। Duck said that you hop over the land and water too, this must be very interesting, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर। तो यहाँ से यहाँ तक आपको लिख लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन है इसका, what did the duck say about his life in ponds, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, duck said that is very, sorry, life is so boring in ponds, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आपको इसका आंसर लिख लेना है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सी है, what did the duck wish to do, ठीक है। तो यहाँ पास इसका आंसर हो जाएगा the duck wished to hop like kangaroo, ठीक है। तो यहाँ पास इसका आंसर ये हो जाएगा। फिर इसके बाद है find the synonym words of understanding in the poem, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बोरिंग, ठीक है। तो यहाँ पास ये आपका क्या था, पांचवा क्वेश्चन था, है ना। तो आपके जो असाइनमेंट में है पांच ही क्वेश्चन है, तो हमने यहाँ पास आपके पांचों क्वेश्चन के आंसर कर लिए हैं। comment सेक्शन में जरूर जाके बताएं क्योंकि आपकी वीडियो कैसी लगी। वीडियो अगर ल-, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि हम इसी तरह के वीडियो लाते रहते हैं और आपके सारे असाइनमेंट की वीडियो अपलोड कर दिए जाएंगे टाइम से।
तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको telegram में इसका PDf चाहिए तो इसका मैं एक कोड बता रहा हूं, तो इसका कोड है क्या है, ई जी टेन जीरो टू, ठीक है, ये इसका कोड है। अगर आप ये कोड telegram में बताते हैं तो आपको इसका PDf मिल जाता है, ठीक है। बाकी हमसे आप जुड़ने के लिए instagram में भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।